आई उपनिंग वीडियो है काफी युवाओं के लिए जो बोलते हैं मैं उकेशनली खाता हूँ, उकेशनली ड्रिंक करता हूँ, उकेशनली सब करता हूँ, मैं हर रोज नहीं करता हूँ, अगर मुझे भक्ती बड़ी अच्छी लगती है जैशी राम दोस्तों कैसे हूँ आप सब, आप सभी का स्वागत है, आज के इस व्लॉग में दोस्तों सब सब पहले सभी भक्तों को गनेश चतुर्थी की धेर सारी शुपकामना प्रभू की कृपा आप सभी पर ऐसे ही बनी रहे दोस्तों आज मैं फिर से एक और इंटरस्टिंग क्यूएने व्लॉग लेकर वापस लोटा हूँ जिसमें आपके सवाल होंगे मेरे जवाब तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि क्या पता आपके कोई ना कोई सवाल के जवाब आज आपको मिल सकता है वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेर जरूर करिएगा और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए मैं नौनवेच खाना हो या व्यसन हो इन चीजों को कभी भी प्रोचसाहित नहीं करता हूँ लोगों को यही कहता हूँ कि आप मत इनका सेवन करे कभी भी उस मार्क पे मत जाए क्योंकि यह सारी चीज़े आपको भगवत भक्ती के मार्क पर बाधा उत्पन न करेगी यह सब तामसी चीज़े हैं नौनवेच खाना हो या ड्रिंक्स करना हो स्मोक करना हो नेगेटिव एनरजी बहुत एट्रैक होती है इन सब चीजों से और क्या कभी किसी का भला हुआ है व्यसन करने से आप मेरे को ये बताईए होता है कहीं बार हमें अपनी इंद्रियों को वश्मे करना कठिन हो जाता है अगर हमें वो आदत है व्यसन है काफी सालों से हम वो चीज़ करते आ रहे हैं suddenly कहीं कहीं लोग एक दिन में भी बंद कर देता और कहीं लोगों के लिए कठिन हो जाता है पर at least आप उसे बंद करने का प्रयास तो करें यह तो वैसे ही बात हुई कि जैसे मैं नॉन्वेच तो खाता हूं अगर मंगलवार के दिन नहीं खाता हूं या फिर occasionally खाता हूं तो य से आप किसी जीव की हत्या करके उसे घरहन कर रहे हो व्यसन करना अच्छी बात नहीं है अपनी इंदरियों पर कंट्रोल रखो होता है आपके फ्रेंज होंगे अरे चलना पार्टी करते हैं अज मेरा बड़्डे पार्टे अरे क्यों भई पार्टी करनी है अगर आपको ना सुकून आपको प्रदान करेंगे ड्रिंक करने से क्या होगा सेहत खराब होगी प्रभू भक्ति के मार्ट पर बाधा आएंगी प्रभू से दूर हो जाओगे या अर्चन पैदा करें तो जो चीज प्रभू भक्ति के मार्ट पर अर्चन पैदा करें प्रभू से हमें द चीजों को छोड़ दीजे क्योंकि ओकेशनली करना या फिर रोस करना गलत चीज तो करी रहे हो ना उसे अच्छा छोड़ दो बिल्कुल छोड़ दो वो मार्ग देखना प्रभु भक्ती में अच्छे कर्मों में आपको बहुत सुकुन मिलेगा उन चीजों की तलब बिल्कु चीजों के लिए आकरशित होगा बस इन चीजों का ध्यान देना तो ये था आपके सवाल का जवाब दूसरा सवाल बहुत इंपोर्टन सवाल है ध्यान से सुनिएगा एक महिला भक्त द्वारा ये सवाल पूछा गया है उन्होंने मुझसे पूछा कि जैश भाया हमारे घर हमारे घर में प्रभू को हम थाल अर्पित करते हैं पूरा भोग जैसे सबजी रूटी चावल डाल मिष्ठान सालर मतले हम पूरा भोग प्रभू को हम अर्पित करते हैं तुलसी दल एड करके पानी का गलास जल का गलास जल के पातर में तुलसी दल डाल कर प्रभू को चावल में add कर देते हैं सबजी को सबजी में रोटी को रोटी में सब बाट लेते हैं ताकि वो प्रशाद रूप हर एक member ग्रहन कर सके तो यह हमारे घर में हम यह नित्य करते आ रहे हैं तो यह एक चीज आप कर सकते हैं या फिर आप गौ माता को भी उस भोग को अरपिट कर सकते हैं जैसे हम कहीं बार घर में देवी मा का नेवेद्य बनाते हैं तो हम गौ माता को अरपिट कर जैसे खीर रोटी हो आप प्रशाद रूप में भी लेते हैं और गौ माता को भी आप अरपिट कर सकते हैं तो इस तरह हम इन चीजो को गरहन करते हैं ताकि वो वेस्ट ना हो हर एक को वो पुन्य मिले प्रभू का आशिरवाद मिले और नॉर्मल जो हमारा खाना होता है वो भी प्रशाद रूप बन जाए ताकि हर एक के पेट में वो प्रशाद जाए मैं बस यही कहना चाहूंगा तो यह एक सिंपल सी चीज ह हमारे रूटीन लाइफ में करते हैं तो आप भी चाहे तो कर सकते हैं जो भी भोग आप प्रभू को अरपित करते हैं आप इधर ड्रेक लिए प्रशाद रूप में लीजे या फिर अपने जो भी में बड़े जो यूटेंस या आपके जो पतीले होते हैं उसमें अड़ कर कर रहा हूं इसका जवाब देने की और अपने विचार रखने की एक भक्त ने पूछा कि जैज भया मेरा सब कुछ खतम हो गया है मैंने बहुत भक्ती कर ली कोई फरक नहीं पढ़ रहा है मैंने भक्ती करना ही बंद कर दिया अगर आपके पास कोई उपाई हो तो बताइए मेरे पास अगर आप उपाई पूछ रहे हो तो मैं तो इतना ही कहूँगा कि आपका जो विश्वास है ना उसे डगमगाने मत दो अभी जो संकट भुगत रहे हो ये कहीं ना कहीं आपके प्रारप्स या पिछले कर्मों से जुड़ा परिणाम है प्रभू पर विश्वास क सब कुछ जब इंप्लिमेंट करने की बात आती है ना तो सब कुछ वैनिश हो जाता है सब कुछ पानी फिर जाता है उसके उस विचारों के उपर अपने भरोसे को डगमगाने मत दो प्रभू पर विश्वास रखो अच्छे कर्म करो पिछले जो कर्म किये थे उसकी फसल अ आप अभी काट रहे हो तो अभी अच्छा वो तो आने वाले समय में अप अच्छा काटोगे तो भरोसा रखो ये इस क्रम की थियरी को समझने की कोशिश करो कोई रोकेट साइंस नहीं है कोई शॉर्टकट नहीं है कोई तंत्रमंत्र तोटका जाने दो वो सब भगवन नाम जतना हो सके नाम जब करो चालिस OURका पाट करो तोती करो जो भी आपको आपके जितना समय मिल रहा है चलते फिरते उटते बैटते प्रभू के नाम का स्मरन करते जाओ देखना प्रभू आपकी सहायता करने जरूर आएंगे देखा है ना हमारे जो main channel है कैसे कैसे अनुभव आते हैं बड़े बड़े और संभवकारी संभव होते हैं प्रभू की शरण में जाने से तो give up मत करो give up करना सबसे बड़ा पाप है मैंने पहले भी पिछले व्लोग में ही कहा था शायद से कि ये सोचना पाप है कि सब कुछ खतम हो गया जब तक आपके शरीर में प्राण है ना तब तक कुछ खतम नहीं हुआ अब बहुत कुछ कर सकते हो कहीं कहीं बड़े बड़े भक्त है जिनोंने प्रभू भक्ती के मार्क पर प्रभू पर भरोसा रखा अपने धीरच को डगमगाने नहीं दिया अच्छे कर्म पर विश्वास रखा तो वे फर्ष से अर्ष तक पहुँच गए वो कहता है ना जब भक्ती का वो बीज में से अंकुर निकलने वाला होता है जो वो स्प्राउट फूटने वाला होता है हम सही में भक्ती करने करने और जब वो फूटने वाला होता है तब हम give up करते हैं तो बिलकुल ऐसा ना करें सयम रखें सब अच्छा होगा और दोस्तो आप सभी को तो पताई है कि हम व्लौग को ऐसे ही end नहीं करेंगे प्रभू के नाम का गुंगान जो करना है और आज तो ऐसी पंक्तियां लाया हूँ बहुत कुछ सीखने मिलेगा इन पंक्तियों से तो ध्यान से सुनिएगा और कमेंट में मुझे जरूर बताएगा कि ये पंक्तियां आपको कैसी लगी तो बुलिय सियावर रा हनुमान जी समय की महत्ता को अच्छी तरह से समझते हैं इसलिए वह बिना देर किये माता सीता की कुशलता का समाचार प्रभू श्री राम तक पहुचाते हैं नाक पाश से भगवान श्री राम और लक्षमन जी के प्रान बचाने के लिए अकेले ही गरुट जी को बुलाने चल देते हैं आधी रात में ही हिमालय परवत पर संजीवनी बूटी लाने पहुच जाते हैं और जब लगता है कि वह बूटी की पैचान नहीं कर सकेंगे तो बिना देर किये सारा पहाड ही उठा कर चल देते हैं इसलिए जो कोई भी एक अच्छे भविश्य का आनंद लेन चाहता है उसे हनुमान जी के जीवन से सिक्षा लेते हुए अपने वर्तमान के एक शन का भी दुरुप्योग नहीं करना चाहिए क्योंकि वक्त ही जिंदगी है बहुत ही पावफुल पंक्तियां है दोस्तों और मैंने पहले भी काफी बार कहा है हनुमान जी की पूजा अर करिएगा अपने विचार कमेंट के माधियम से बिताएगा अपने सवाल भी आप मुझे कमेंट के माधियम से पूछ सकते हैं जिसके उत्तर में कोशिश पूरी करूंगा कि अपने Q&A सेशन में दू और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकों को दबाईए ताकि आने वाले नए नए इंटरस्टिंग व्लॉग्स हमारे फैमिली से जुड़े हो या फिर ऐसे Q&A वाले आप सबसे पहले देख सके और जल्दी लोटूंगा मैं एक और इंटरस्टिंग व्लॉग के साथ तब तक जै श्री राम जै हनुमान